गाइज इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, आप लोग को मालूम पड़ जाएगी गरेना ने मुझे क्या सरप्राइज gift दिया है। और गाइज ऐसा सरप्राइज gift है ना कि पिछले एक घंटे से मैं परेशान हूँ और शौक में हूँ। मैं अपने दोस्तों को फ़ोन कर लिया, मैंने अपने यूट्यूबर दोस्त लोग को फ़ोन कर लिया और जो इन गेम फ्रेंड्स है उनको भी गेम में बुला के पूछ लिया क्या गरेना ने तुमको कुछ ऐसा gift दिया है या कुछ गरेना ने तुमको अपने मेल बॉक्स में या कहीं पे कुछ भेजा है या बस मुझे ही दिया है। तो उनका सामने से कहना यह था कि नहीं भाई हमको तो ऐसा कुछ नहीं मिला है और गरेना तुम्हारे ऊपर ही मेहरबान क्यों है, हमारे ऊपर मेहरबान क्यों नहीं है। एंड गाइज मैं ये वीडियो को इसलिए बना रहा हूँ कि अगर ये Garena free fire की तरफ से ग्लिच है और बाद में जाके अगर मेरी आईडी को कुछ भी होता है तो इसमें गरेना का फॉल्ट है, क्योंकि इसमें मैंने कुछ नहीं किया है। मैं एज अ प्रूफ ये वीडियो बना रहा हूँ कि मेरी आईडी पूरी साफ़ है, मैंने कुछ भी ग्लिच या कुछ भी इसका इस्तेमाल नहीं किया है। ये जो भी हुआ है गरेना की तरफ से हुआ है। बाद में जाके मेरी आईडी ना तो बैन होनी चाहिए ना तो उसके अंदर डायमंड रिस्ट्रिक्शंस लगना चाहिए। आप लोग थंबनेल और टाइटल देख के समझ ही गए रहोगे गाइस कि Garena free fire ने मुझे क्या gift दिया। गाइस एक घंटा पहले मेरे दोनों आईडी में, जी हाँ गाइस, मेरे दोनों आईडी में वीकली मेंबरशिप अपने आप आया। और ये दोनों आईडी गाइस किसी के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है, ना तो कोई मेरे मॉडरेटर के पास है ना तो कोई मेरे दोस्त के पास है। ये दोनों आईडी बस मेरे पास है और हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। उसके बावजूद भी मेरे आईडी में, दोनों आईडी में वीकली आया, जो कि मैं अभी आप लोग को दिखाऊंगा। और इसी के साथ साथ गाइस पेमेंट का भी सेक्शन दिखाऊंगा, जहां से मैं टॉप अप करता हूं, वहां पे भी आप लोग को लेके चलूंगा। आप लोग देखोगे कि मैंने टॉप अप नहीं किया है। बट सबसे मेन सवाल, वीकली कितने दिन का होता है? वीकली होता है गाइस सात दिन का, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे वीकली पे क्लिक करूँ तो आप लोग देख सकते हो कि मुझे बस चार दिन का वीकली मिला है। मुझे मालूम पाँच दिन का वीकली मिला है, क्योंकि अभी मैंने एक वीकली को, वीकली का यहाँ पे, यहाँ पे क्लेम आया था, ठीक है, तो वहाँ पे मैंने क्लेम किया और वो पच्चीस पच्चीस डायमंड का जो आया है ना उसमें लगा दिया, ठीक है। बट एक चीज़ और गाइस, जब मैंने पेमेंट नहीं किया है, मुझे मालूम है कि अभी सब लोग बोलेंगे भाई आपने तीन दिन पहले इस्तेमाल किया रहेगा, अभी बस व्यूज़ गेन करने के लिए आप बताएं, तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आप लोग को प्रूफ भी दूंगा और अपनी दूसरी आईडी पे लेके चलता हूँ। पहले दूसरी आईडी का दिखाता हूँ आप लोग को कि दोनों आईडी में आया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो गाइस, ब्लू ब्लू है और यहाँ पे चार दिन लिखा हुआ है। गाइज ये रहे मेरी दूसरी आईडी, आप लोग नाम देख सकते हो, ठीक है। आप लोग आईडी के साथ मैच भी कर सकते हो, जिनको जिनको मेरी मालूम है कि मेरी दूसरी आईडी कौन सी है। अब गाइज मैं आप लोग को यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को फ्रॉड ना लगे। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे चार दिन का यहाँ पे भी बता रहे हैं, मेरे पास 178 डायमंड्स थे, 178 डायमंड्स, अभी प्लस 60 डायमंड्स होके मेरे पास 238 डायमंड्स हो गए। मुझे नहीं मालूम ये कहाँ से आया है। अगर ये freefire की तरफ से ग्लिच है तो बाद में मुझे इसका फॉल्ट मत देना कि मैंने डायमंड स्पेंड कर दिया, आप उसके बाद रिस्ट्रिक्शंस लगा दो, ये मेरी गलती नहीं होगी। मैं Garena free fire को अभी वार्न करना चाहता हूँ, अगर हल्का सा भी मेरे अकाउंट में डायमंड रिस्ट्रिक्शंस या फिर बैन हुआ तो मैं केस करूँगा, because मेरे ये दोनों आईडी में मिल के भी कम से कम तीस से चालीस हज़ार रुपये लगे हैं। मैं बिंदास केस कर दूंगा, मैं नहीं डरूंगा, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं आप लोगों को पूरा प्रूफ बता रहा हूँ, ठीक है। मैं आप लोग को अभी पेमेंट प्रूफ भी बताने वाला हूँ, वो भी आप लोग देख लो कि हाँ भाई GAME GOD भाई सच बोल रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं। ये देखो गाइज, ये मेरा पहला जीमेल है जिससे मैं बाय कहता हूँ। मैं अकाउंट में जाऊँगा और आप लोग को मैं परचेज हिस्ट्री में लेके चलूँगा, ठीक है। आप लोग परचेज हिस्ट्री में देख सकते हो गाइज कि लास्ट जो मैंने बाय किया था वो था 25 अक्टूबर को और 31 अक्टूबर को यहाँ पे पेमेंट डिक्लाइन हो गया है। मतलब ये कि मैंने बाय किया ही नहीं है, ठीक है, मैंने बाय किया ही नहीं है। और अगर ग्लिच होना होता तो ये एक तारीख को होता, ये तीन दिन के बाद ग्लिच नहीं होता, ठीक है। तो मेरा पेमेंट डिक्लाइन है और ये हर किसी के साथ हुआ रहेगा कि एक बार वीकली लिया और अगर बाद में आप लोग को नहीं लेना है तो वो पेमेंट डिक्लाइन लिख के आता है। ये तो हो गया गाइज पहला जीमेल आईडी। अब मैं दूसरा लेके चलता हूँ जहाँ से और एक जिससे मैं बाय करता हूँ। हाँ तो गाइज ये है दूसरी आईडी, ठीक है, ये है दूसरी आईडी। आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो 25 तारीख को वीकली लिया है, 31 तारीख को पेमेंट डिक्लाइन आया है, इक्कीस तारीख इकतीस तारीख को पेमेंट डिक्लाइन आया है। पेमेंट डिक्लाइन का मतलब ये होता है, मैं आप लोग को वापस से समझा दूं कि मुझे पेमेंट नहीं करना है, मुझे लेना ही नहीं है और वीकली में उन लोग थोप नहीं सकते हैं, ठीक है। रिन्यू का सिस्टम नहीं है और अगर रिन्यू होना होता तो ये एक तारीख को ही हो गया होता। अभी रिन्यू वो भी सात दिन के लिए, वो भी पाँच दिन के लिए गाइज मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो गाइज अभी आप लोग बताओ कि मैं सही हूँ या गलत हूँ, क्योंकि मेरे साथ तो मैंने ना तो कुछ ऐसा किया है ना तो कभी ऐसा मैं करता हूँ। एक बार डायमंड रिस्ट्रिक्शंस लगा था, वो भी किसी दोस्त की वजह से, मेरी वजह से नहीं लगा था। उस टाइम पे मुझे कुछ समझ नहीं था इतना, इसलिए लगा था, वो भी तीन साल पहले की बात है, ठीक है, अभी की बात नहीं है वो। अभी ना तो मैं अपने आईडी में कुछ यूज़ करता हूँ ऐसी ऐसी चीज़, आपने कभी ऐसा सुना नहीं रहेगा कि GAME GOD हैक यूज़ करता है ये। हाँ, मैं बहुत सारे हैकर्स को जानता हूँ, बट ना तो मैं उनके साथ कभी पोस्ट करता हूँ ना तो कभी कुछ करता हूँ। आपको पूरा प्रूफ देख लिया गाइज, कहीं पे भी मैंने कुछ ऐसा गलत किया ही नहीं है जिससे मुझे बाद में मेरे अकाउंट को इफेक्ट गिरे। समझ गए आप लोग। और हो सके तो गाइज जितना हो सके वीडियो को आप लोग भी डाउनलोड कर लेना, कभी भी मुझे ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि मुझे Garena free fire का भरोसा नहीं।